Hi everybody, welcome to Abhimanyu IAS. मेरा नाम है मनिंदर और आज हम एक बहुत इंटरेस्टिंग सीरीज़ लेके आए हैं concepts in General Studies Environment और साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर, जहाँ पे हम आपको uh, थोड़े छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स करवाएंगे अंडर टेन मिनट्स, ताकि आपके बेसिक्स जो हैं वो क्लियर हो जाएं। अभिमन्यु आईएएस ने पिछले 23 इयर्स में मोर देन 2000 सिलेक्शंस दी हैं, including toppers in UPSC and other state civil service exam. हमारा नए बैचेस आ रहे हैं, आप बैचेस को एनरोल कर सकते हैं विद you know description जो नीचे हमने लिंक में दे रखा है। तो चलिए without wasting any more time हम स्टार्ट करते हैं ये सीरीज़ जो आपके लिए बहुत ही ऑसम होने वाली है। तो चलिए, तो देखिए आज हम जो टॉपिक करेंगे वो बहुत ही बेसिक टॉपिक है Environment के बारे में। तो ये सवाल सबसे बड़ा क्वेश्चन दिमाग में ये आता है कि सर Environment क्या होता है, है ना। आप कहोगे यार ये तो बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है, इसको क्या आंसर करना है। लेकिन स्टिल जब हम अपने कंसेप्ट्स को पढ़ते हैं तो हमारे ये बेसिक्स बहुत क्लियर होने चाहिए। तो देखिए Environment का बेसिक मतलब आप समझो ध्यान से कि जैसे आप जहाँ पे भी अभी बैठे हो उसके आसपास का जो भी आपको दिख रहा है, जो सराउंडिंग्स आपको दिख रही हैं, वो सराउंडिंग्स में ये हो सकता है कि एक रूम हो, उस रूम के अंदर दीवारें हों, या जो भी आपके एयर कंडीशन हो, या फिर आपके टेलीविज़न सेट्स हों, या फिर अगर आप रूम में नहीं बैठे ओपन एरिया में हो तो ओपन एरिया में स्काई है। मतलब जो भी आपको सराउंड कर रहा है, जो भी आपके आसपास आपके एक्सटर्नल है, जो भी आपको सराउंड कर रहा है, वो सारा पार्ट जहाँ तक आप देख सकते हो, that is basically Environment. So Environment is something that surrounds us. So बिल्कुल सिंपल सी लैंग्वेज के अंदर है ना। तो ऐसे जैसे मैं बाहर बैठा हूँ तो मेरे को ट्रीज़ दिख रहे हैं, मेरे को सूरज दिख रहा है, तो बेसिकली the entire thing जो हमारा हमें सराउंड कर रहा है, that entire you know space की जो डायमेंशन है, जो स्पेस की वो फीलिंग है, उसको हम Environment बोलते हैं। So Environment is nothing but the space that surrounds us. So ये सिंपल लैंग्वेज के अंदर। अभी ये एक जोक है कि Environment के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप बोल रहा है कि I am great with Environment, believe me, और वहाँ पे सेम टाइम पे ही ना कटिंग चल रही है ट्री की। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आता है हैबिटेट। तो ये कुछ ऐसी टर्म्स हैं जिसमें नॉर्मली बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, Environment को हैबिटेट समझ लेते हैं और हैबिटेट को Environment. देखिए हैबिटेट एक ऐसी जगह होती है, ऐसी स्पेस होती है, ऐसा Environment का वो पार्ट होता है जहाँ पे हम रहते हैं, यानी कि the, the place where people live, where habit, where organisms live, जहाँ पे लिव करते हैं उसको हम Environment बोलते हैं, और सॉरी हैबिटेट बोलते हैं। तो देखिए होता क्या है कि आप समझो इस चीज़ को कि हैबिटेट तो ऐसी एक चीज़ है जहाँ पे ऑर्गेनिज्म रह रहा है और वो Environment का ही पार्ट है, लेकिन Environment में ऐसे भी, अ, पार्ट्स हो सकते हैं जहाँ पे ऑर्गेनिज्म को रहना मुश्किल हो सकता है। तो वैसे एरियाज जहाँ पे वो पार्ट ऑफ द Environment जहाँ पे ऑर्गेनिजम्स नहीं रहते उसको हम हैबिटेट नहीं बोलेंगे। So every environment, uh, is not habitat, but every habitat is you know environment. So ये समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हर ऑर्गेनिज्म हर Environment में नहीं रह सकता। अगर मैं आपको बोलूं कि हम बिल्कुल टॉप ऑफ द माउंटेन पे रह सकते हैं या फिर बिल्कुल समुंदर की गहराइयों में जाके रह सकते हैं या स्पेस के अंदर रह सकते हैं या फिर हम हार्श कंडीशंस में रह सकते हैं, the answer is going to be no. तो वो हम, वो Environment तो है, वो सराउंडिंग्स तो हैं, उस एरिया में सराउंडिंग्स तो हैं, लेकिन डेफिनेटली वो हैबिटेट नहीं है because वहाँ पे हम रह नहीं सकते। फॉर एग्जाम्पल क्लास की बात करते हैं, जैसे क्लास है, उस क्लास के अंदर अगर बच्चे हैं तो वो क्लास बेसिकली हैबिटेट हो गया, लेकिन रात को जब वो क्लास बंद हो जाती है और हम चले जाते हैं छोड़ के और कोई नहीं रहता वहाँ पे, तो वो हैबिटेट नहीं, वो सिर्फ Environment रह जाता है। सो Environment और हैबिटेट में ये डिफरेंस बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। Habitat is a, is a area, is a part of that environment where a person lives. Habitat बहुत टाइप के हो सकते हैं। डेजर्ट हैबिटेट हो सकता है, यानी कि डेजर्ट्स के अंदर स्पीशीज़ जो हैं वो रहती हैं, है ना, वो अडेप्ट कर जाती हैं अपने आप को डेजर्ट कंडीशंस के अंदर। फिर घरों में हम रहते हैं तो ये डोमेस्टिक हैबिटेट हो जाता है। फिर फार्म एरियाज़ में स्पीशीज़ रहती हैं, कुछ एग्रीकल्चर फार्म्स में स्पीशीज़ रहती हैं, ये हैबिटेट हो जाता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो फॉरेस्ट में स्पीशीज़ रहती हैं, पोलर एरियाज़ जो हमारे आर्कटिक एंटार्क्टिका है उसमें स्पीशीज़ रहती हैं। फिर वाइल्ड में, मतलब फॉरेस्ट एरियाज़ की वाइल्ड में हैबिटेट है। फिर अगर हम बात करें तो वेटलैंड्स, है ना, बहुत इंटरेस्टिंग हैबिटेट है वेटलैंड्स। उसके अलावा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट हो गया, फिर सवाना हो गया और फाइनली ओशंस हो गए। ये सब हैबिटेट के डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल्स होते हैं। सो मोटा मोटा अगर मैं बताऊं सिंपल लैंग्वेज के अंदर, हैबिटेट और Environment में डिफरेंस ये है कि every habitat is an environment but not every environment is a habitat. So simple सा डेफिनेशन है। सो यही एक्सप्लेन करना था मुझे, द डिफरेंस बिटवीन हैबिटेट और Environment. आपको I hope clear हो गया हो। फिर आता है एक नेक्स्ट टॉपिक और बायोस्फीयर। देखो यार, एक बहुत सिंपल लैंग्वेज में अगर मैं बताऊं तो हमारे पास तीन स्फीयर्स होते हैं, है ना। लिथोस्फीयर होता है हमारे पास, एटमॉस्फेयर होता है हमारे पास और फाइनली हाइड्रोस्फीयर होता है। तो जैसे अगर मदर अर्थ को देखें तो कुछ पार्ट ऑफ मदर अर्थ हमारा सॉलिड है, सॉलिड स्टेट में है, स्ट्रक्चर्स हैं, माउंटेन्स हैं, प्लेट्यूज हैं, प्लेन्स हैं, कॉन्टिनेंट्स हैं। ये जो स्ट्रक्चरल पार्ट है हमारे अर्थ का, यानी कि ये पूरा हम जो स्ट्रक्चर देखते हैं, ये पूरे स्ट्रक्चर को हम लिथोस्फीयर बोलते हैं। लिथ का मतलब होता है स्टोन, ठीक है, तो स्टोन से ये पूरा का पूरा हम लेते हैं तो इसको लिथोस्फीयर बोलते हैं। लेकिन जब हम स्ट्रक्चर, जब हम देखते हैं, हमारे अर्थ में एक और मेजर पार्ट है विच इज़ ऑल्सो वाटर, तो ऑलमोस्ट हमारा थर्टी सेवेंटी परसेंट वाटर है, यानी कि जिसमें oceans, rivers and you know ponds, lakes and even हमारे सीज आ जाते हैं, समुद्र आ जाते हैं, वो सारा हाइड्रोस्फीयर का पार्ट आ जाता है। और फिर एक पार्ट हमारा अर्थ का है जो है हमारा गैशियस स्टेट के अंदर, यानी कि एटमॉस्फेयर, तो वो पार्ट पूरा एटमॉस्फेयर में आ जाता है। एक ऐसा स्फीयर है जो हमारा एटमॉस्फेयर में भी है कुछ पार्ट, उसका लिथोस्फीयर में भी कुछ पार्ट है और फाइनली उसका हाइड्रोस्फीयर में भी कुछ पार्ट है। ऐसा स्फीयर जो तीनों में कॉम्बिनेशन में एग्जिस्ट करता है। ये स्फीयर की स्पेशलिटी ये है कि स्पेस, इस स्फीयर के अंदर लाइफ एग्जिस्ट करती है। तो ये sphere which is combination of hydrosphere, also combination of atmosphere, also combination of lithosphere, ये तीनों स्फीयर्स की कॉम्बिनेशन का जो एक कॉमन एरिया होता है उसको हम बोलते हैं biosphere. So biosphere is that part of atmosphere, that part of lithosphere और that part of hydrosphere where life exist, जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि देखो एटमॉस्फेयर का काफ़ी एरिया है जहाँ पे लाइफ नहीं एग्जिस्ट करती और कुछ एरिया है जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है। ऐसा भी तो हो सकता है कि हम बिल्कुल एटमॉस्फेयर के ऊपर चले जाएं और है ना स्पेस स्ट्रेटोस्फीयर के पास चले जाएं तो वहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करना मुश्किल हो जाएगा। सिमिलरली अगर आप देखो कि लिथोस्फीयर में अगर हम बिल्कुल डीप डाउन चले जाएं, बिल्कुल ना इनसाइड ऑफ the lithosphere में चले जाएं तो वहाँ पे हमें लाइफ नहीं देखने को मिलेगी, डीप सी वेंट्स के अंदर लाइफ देखने को नहीं मिलेगी। और सेम गोज विद हाइड्रोस्फीयर कि हम बिल्कुल पानी वहाँ पे चले जाएं जहाँ पे बहुत ही कम लाइट पहुँचती है, फोर्टिक लेयर, ए फोर्टिक लेयर हो जाता है, तो वहाँ पे भी लाइफ नहीं मिलेगी। तो ऐसा नहीं है कि हर जगह एटमॉस्फेयर में लाइफ मिलती है, लेकिन वो जगह ऑफ एटमॉस्फेयर, वो जगह ऑफ हाइड्रोस्फीयर और वो जगह ऑफ बायोस्फीयर जहाँ पे लाइफ मिलती है उसको हम बायोस्फीयर कहते हैं। I hope ये आपको समझ में आ गया what is actually biosphere. तो हमने अभी तक तीन टर्म्स पढ़ ली हैं। Environment हमने पढ़ ला है that surrounds us, habitat is a place where an organism lives, and biosphere is a very big term which connects के लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर का वो रीजन जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती है। लास्ट हम करेंगे ecosystem. तो ध्यान से सुनना है आपको ecosystem क्या है। कार है, हम कार ले लेते हैं एक, है ना, एक कार ले लेते हैं और ये कार जो है अगर ये चल, अगर कार बिल्कुल ऐसे खड़ी है कार, तो ये कार जब खड़ी है तो ये कुछ काम नहीं कर रही, इसमें लाइफ नहीं है। लेकिन ये जब कार चलने लग जाती है तो हम बोल देते हैं कार में लाइफ आ गई है, it's functioning. तो अगर हम Environment की बात करें या बायोस्फीयर की बात करें, ये Environment और बायोस्फीयर या हैबिटेट की बात करें, आप ये तो नहीं बोल सकते ना ये स्टैटिक है। आप ये ज़रूर बोलोगे कि हाँ सर इसमें एनर्जी है, इसमें एक फंक्शन है, इसमें कुछ चल रहा है, कुछ काम चल रहा है इस पूरे प्रोसेस के अंदर। ब्रीदिंग है, हमारा फूड चेन है, है ना। तो this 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 lot of energy in this environment और इन this biosphere और in this you know this thing. तो ये जो कार है जब ये चलती है तो ये कार कैसे चलेगी, जब इसके अंदर फ्यूल डलेगा और ये पूरा फ्यूल के साथ उसके बाद उसकी कनेक्टिविटी होगी। तो बेसिक आइडिया क्या है कि ecosystem क्या है, it is the functional part of the environment. यानी कि जब हम, हम इस पूरी कार को चलते हुए को समझते हैं, अगर खड़ी कार को समझेंगे वो ecosystem नहीं होगा। ecosystem is कि जब एक फंक्शनल पार्ट, एक मूव, एक एनर्जी है इस पूरे सिस्टम के अंदर, उसको जब हम समझते हैं उसको हम ecosystem की क्लासिफिकेशन में डालते हैं। और ecosystem की क्लासिफिकेशन में डालने के लिए हमें बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमें दो टाइप के फ्यूल्स की अंडरस्टैंडिंग बड़ी ज़रूरी है। एक फ्यूल होता है बायोटिक फैक्टर्स और दूसरा होता है एबायोटिक फैक्टर्स। बायोटिक फैक्टर्स होते हैं जनरली वो फैक्टर्स जहाँ पे लाइफ इन्वॉल्व होती है, जैसे हमारा सॉइल हो गया, बैक्टीरिया हो गया, है ना, एनिमल्स हो गए, प्लांट्स हो गए।
और इनकी इंटरेक्शन जब एबायोटिक फैक्टर्स के साथ होती है, जैसे एयर हो गया या फिर वाटर हो गया, जिनके अंदर लाइफ नहीं होती लेकिन बहुत ज़रूरी है, तो ये दोनों फैक्टर्स जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो एक एनर्जी सी जनरेट होती है और सिस्टम जो चलता है इसको हम Ecosystem की क्लासिफिकेशन में डालते हैं। तो आज हमने कॉन्सेप्ट और सीरीज़ के अंदर बहुत ही इंटरेस्टिंग Environment के कुछ कॉन्सेप्ट्स देखे, जिसके अंदर हमने समझा Ecosystem के बारे में, हमने डेफिनेटली समझा Biosphere के बारे में, हमने समझा हैबिटेट के बारे में और फाइनली हमने जो है अंडरस्टैंडिंग की Environment के बारे में। अगली, अ, सीरीज़ के अंदर हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पे चलेंगे। अगर आपको सीरीज़ अच्छी लग रही है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you everybody.